सो गुड मॉर्निंग गाइस, तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की रिवीजन क्लास। देखिए हमारा पहला प्रश्न क्या है, मृदा स्वास्थ्य कार्ड योजना ये कब शुरू हुई थी? 19 फरवरी 2015 में। और पूछे कहाँ से, तो राजस्थान के श्री गंगानगर जिले के सूरतगढ़ से। और इसकी थीम क्या है? स्वस्थ धरा खेत हरा। वैसे हम विश्व मृदा दिवस भी मनाते हैं, वर्ल्ड सॉइल डे 5 दिसंबर को। और 2021 में इसकी थीम क्या रही? मिट्टी की लवणता को रोकना, मिट्टी की उत्पादकता को बढ़ावा देना, यानी कि halt soil salinisation, boost soil productivity. अगला प्रश्न है, कुडनकुलम न्यूक्लियर पावर प्लांट कहाँ पर है? तो आंसर होगा तमिलनाडु में। इसे रशिया की सहायता से बनाया गया था। तमिलनाडु में एक और न्यूक्लियर पावर प्लांट है, कलपक्कम न्यूक्लियर पावर प्लांट। चलो बताओ नारोरा न्यूक्लियर पावर प्लांट कहाँ पर है? उत्तर प्रदेश में। कायगा न्यूक्लियर पावर प्लांट आपको मिलेगा कर्नाटक में। काकरापार न्यूक्लियर पावर प्लांट आपको मिलेगा गुजरात में। एक तारापुर न्यूक्लियर पावर प्लांट भी है, महाराष्ट्र में है। और रावत भाटा न्यूक्लियर पावर प्लांट आपको मिलेगा राजस्थान में। बताओ एशिया का पहला न्यूक्लियर रिएक्टर कौन सा है? अप्सरा, जिसे स्थापित किया गया कहाँ पे? मुंबई में। और अगला प्रश्न है, फेडरल Bank के सीईओ का नाम क्या है? श्याम श्रीनिवासन। फेडरल Bank जिसका हेडक्वार्टर मिलेगा आपको केरल में। इसकी टैगलाइन होती है your perfect banking partner. अभी इसने फेडी नाम से एक artificial intelligence based virtual assistant भी लॉन्च किया था। उसके अलावा महिला मित्र प्लस नाम से एक बचत योजना भी शुरू की है। डिज्नी बोर्ड की पहली महिला अध्यक्ष का नाम क्या है? सुसान अर्नोल्ड। बताओ कशिक लाकड़ा का संबंध किस खेल से है? Club throw. इनका नाम अभी न्यूज में था। और आपको बताइए हमारी रिवीजन क्लास में जो स्टैटिक क्वेश्चंस होते हैं, ये वही क्वेश्चंस होते हैं, वही स्टैटिक क्वेश्चंस होते हैं जो आपके Current Affairs से निकल के आते हैं। तो ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं क्योंकि ये Current Affairs से निकल के आ रहे हैं। तो अभी 2021 में जो एशिया यूथ पैरालंपिक गेम्स हुए थे इनमें, उसमें गोल्ड मेडल जीता इन्होंने, तो इनका नाम ध्यान रखना। असम राज्य का सर्वोच्च नागरिक राज्य पुरस्कार मिलेगा किसको? रतन टाटा जी को। और उस पुरस्कार का नाम है असम वैभव। साउथ सुडान जो कि अफ्रीकी देश है, उसने किस साल तक, किस वर्ष तक बाल विवाह समाप्त करने का लक्ष्य रखा? 2030 तक। साउथ सुडान जिसकी कैपिटल होती है जुबा। और Current Affairs की क्लास में ही हम लोगों ने देखा था कोप 26 का आयोजन हुआ था ग्लासगो स्कॉटलैंड में। उसमें भारत ने दो लक्ष्य रखे, नेट जीरो कार्बन उत्सर्जन बनने का टारगेट रखा 2070 तक और 2030 तक रिन्यूएबल एनर्जी का टारगेट रखा, कितना प्रोडक्शन करेंगे? 500 गीगावाट। और नागालैंड ने 2030 तक और नागालैंड ने 2030 तक ही 100% लिटरेसी साक्षरता का लक्ष्य रखा है। मलेरिया को ख़त्म करने का लक्ष्य हमारा 2030 ही है और टीबी को ख़त्म करने का लक्ष्य 2025 है। बताओ बैडमिंटन वर्ल्ड फेडरेशन वर्ल्ड फेडरेशन का हेडक्वार्टर कहाँ पर है? कुआलालंपुर मलेशिया में। अभी आपको याद होगा badminton world federation men's player of the year चुना गया था डेनमार्क के विक्टर एक्सेलसेन को।
और women player of the year चुना गया था ताइवान की ताई जू यिंग को। भारतीय नौसेना दिवस कब मनाते हैं? इंडियन नेवी डे 4 दिसंबर को। और हमारे नेवल चीफ नए बने अभी, आर हरि कुमार नाम है। वैसे एयरफोर्स डे हम मनाते हैं 8 अक्टूबर को और इसके भी हमारे नए चीफ बने हैं air chief marshal Vivek Ram Chaudhari. Army day हम 15 जनवरी को मनाते हैं, इसके आर्मी चीफ कौन है हमारे? Manoj Mukund Naravane. International monetary fund का हेडक्वार्टर मिलेगा आपको वॉशिंगटन डीसी में। इसकी मैनेजिंग डायरेक्टर है क्रिस्टालिना जॉर्जीवा और अभी इसकी डेप्यूटी मैनेजिंग डायरेक्टर कौन बनी है जो कि इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड की चीफ इकोनॉमिस्ट है, मुख्य अर्थशास्त्री हैं गीता गोपीनाथ। दो रिपोर्ट आप याद रखना, एक तो वर्ल्ड इकोनॉमिक आउटलुक रिपोर्ट और ग्लोबल फाइनेंशियल स्टेबिलिटी रिपोर्ट, इसको जारी करता है इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड।
और हाँ गाइज, अनअकैडमी आपके लिए लेकर के आया है बढ़िया बैचेस ताकि आपकी तैयारी हो एकदम पक्की। तो आज ही सब्सक्राइब करें अनअकैडमी प्लस और पाएं अंकुश लांबा, आशीष अरोड़ा, निमिषा बंसल और इंडिया के और भी टॉप एडुकेटर्स एक ही प्लेटफॉर्म पर। देखो, आपको बैचेस बिल्कुल बेसिक से लेके बिल्कुल हाई लेवल तक मिल जाएंगे और जितने भी बैचेस हैं, जितने भी कोर्सेज हैं, उनमें आपको डेडिकेटेड डाउट सेशंस भी मिलेंगे। तो ये एक ऐसा मौका है जहां पे आप एडुकेटर्स के साथ लाइव इंटरेक्ट करके अपने डाउट्स को क्लियर कर सकते हैं। और इसी सब्सक्रिप्शन में आपको मॉक Test भी मिलेंगे, डिटेल्ड एनालिसिस और एक्सप्लेनेशन के साथ। तो अगर आप Bank एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो ये सही मौका है इस अपॉर्चुनिटी का लाभ उठाने का। और देखिए, जितने भी अपकमिंग बैचेज हैं उनकी लिस्ट आपको स्क्रीन पर दिख रही होगी। और हाँ, सबसे इंपॉर्टेंट बात, जल्दी प्लस सब्सक्रिप्शन की फीस बढ़ा दी जाएगी। और हाँ, बिना कोई वक्त जाया कीजिए, सब्सक्राइब करें अनअकैडमी प्लस पर और इस मौके का फायदा उठाएं। तो करना क्या है बेसिकली, बिना कोई देरी किए जाइए और अनअकैडमी प्लस का सब्सक्रिप्शन ले लीजिए। और हाँ, सबसे इंपॉर्टेंट बात, मेरा कोड इस्तेमाल करना मत भूलिएगा। कौन सा? CRACK EXAM 10, क्योंकि इसे यूज करते ही आपको 10% का इंस्टेंट डिस्काउंट मिल जाएगा, आपकी फीस कम हो जाएगी। तो जितने भी इंपॉर्टेंट लिंक्स हैं आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे, वहां जाकर के आप इसे चेक कर सकते हैं और इनका फायदा उठा।
चलिए डेज की बात करते हैं। विश्व शाकाहारी दिवस ये हम मनाते हैं 1 नवंबर को। एक वर्ल्ड वेगन डे भी होता है, ये तो वेजिटेरियन डे हो गया, एक वर्ल्ड वेगन डे भी होता है जो कि 1 अक्टूबर को मनाया जाता है। विश्व सुनामी जागरूकता दिवस ये 5 नवंबर को मनाते हैं। देखो इसी के साथ मैं आपको बताऊंगा एक विश्व समुद्र दिवस भी होता है, वर्ल्ड मैरीटाइम डे, जो कि सितंबर के आखिरी गुरुवार को मनाया जाता है, यानी कि इस साल हमने 30 सितंबर को मनाया। और नेशनल मैरीटाइम डे होता है जो कि 5 अप्रैल को मनाया जाता है। और वर्ल्ड साइंस डे कब मनाते हैं? 10 नवंबर को, जिसकी थीम क्या रही? बिल्डिंग क्लाइमेट रेडी कम्युनिटीज़। एक वैसे नेशनल साइंस डे भी होता है जो कि 28 फरवरी को मनाते हैं। राष्ट्रीय कैंसर जागरूकता दिवस कब मनाया जाता है? तो आंसर होगा 7 नवंबर को। एक वर्ल्ड कैंसर डे भी होता है जो 4 फरवरी को मनाते हैं।
अगला प्रश्न है, राष्ट्रीय शिक्षा दिवस, नेशनल एजुकेशन डे, जो कि 11 नवंबर को मनाते हैं। तो भारत के पहले हमारे हमारे शिक्षा मंत्री थे मौलाना अबुल कलाम आज़ाद, उनकी जयंती को मनाया जाता है ये। एक इंटरनेशनल एजुकेशन डे भी होता है वैसे, जो कि 24 जनवरी को मनाया जाता है। 24 जनवरी को तो नेशनल गर्ल चाइल्ड डे भी होता है। विश्व निमोनिया दिवस 12 नवंबर को मनाते हैं। लोक सेवा प्रसारण दिवस यानी कि पब्लिक सर्विस ब्रॉडकास्टिंग डे, ये भी होता है 12 नवंबर को। अंतर्राष्ट्रीय सहिष्णुता दिवस ये होता है 16 नवंबर को। और पहला ऑडिट दिवस इस बार हमने मनाया 16 नवंबर को ही। तो पुराने महीने के Current Affairs का रिवीजन करेंगे। तो बताइए 2021 के ज्ञानपीठ पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया था? दामोदर मौजो को, कोंकणी लेखक हैं ये। और 2020 का मिला किसे? नीलमणि फूकन को, ये असमिया लेखक है। और 2020 का जो कौन से नंबर का था? 56 नंबर का था। और 2021 वाला 57 नंबर का था। इससे पहले जो 55 नंबर का ज्ञानपीठ पुरस्कार था, यानी कि जो 2019 में मिला था, वो मिला था अक्कितम अच्युतम नंबूदरी को। अच्छा बताइए, अरब देशों के लिए नंबर वन खाद्य आपूर्तिकर्ता देश कौन सा बना था? भारत बना था, इसने ब्राजील को पीछे छोड़ दिया इस मामले में। किसने डेविस कप टेनिस टूर्नामेंट 2021 का खिताब जीता था? रशिया ने क्रोएशिया को हराया था इसमें, ये हुआ था मैड्रिड में। स्पेन की कैपिटल है मैड्रिड। फिर बताइए, संकेत महादेव ने 2021 कॉमनवेल्थ सीनियर चैंपियनशिप में कौन सा मेडल जीता था? Gold medal. और संकेत महादेव, इनका संबंध किस खेल से है? वेट लिफ्टर है ये। और ये जो 2021 का कॉमनवेल्थ सीनियर चैंपियनशिप हुआ था कहाँ पे? उज्बेकिस्तान के कैपिटल ताशकंद में। दुनिया की सबसे उम्र दराज टेस्ट क्रिकेटर का निधन हो गया, उनका नाम बताइए। इलीन ऐश है इनका नाम, इंग्लैंड से है ये। और किसे वर्ल्ड एलपीजी एसोसिएशन का अध्यक्ष चुना गया? श्रीकांत माधव वैद्य को। एलपीजी यानी कि लिक्विफाइड पेट्रोलियम गैस, जिसमें होता है ब्यूटेन और प्रोपेन। और हमने बात की है, इसमें जो स्मेल आती है जब एलपीजी लीक होती है तो उसके लिए हम क्या मिलाते हैं? इथाइल मरकैप्टन। और किस Bank ने national payment corporation of India के साथ on the go wearable key chain को लॉन्च किया था? सिटी यूनियन Bank ने, जिसका हेडक्वार्टर आपको मिलेगा कुंभकोणम तमिलनाडु में। बिम्स्टेक देशों के साथ संयुक्त सैन्य अभ्यास पैन एक्स 2021 का आयोजन कहाँ पे किया गया था? तो पुणे में, ये दिसंबर में हुआ था। बिम्स्टेक मतलब होता है Bay of Bengal initiative for multi sectoral technical and economic cooperation. और ढाका बांग्लादेश में हेडक्वार्टर है। कौन कौन से देश आते हैं इसमें? एक तो यही हो गया बांग्लादेश, एक भूटान हो गया, इंडिया हो गया, म्यांमार हो गया, श्रीलंका हो गया, नेपाल और थाईलैंड हो गया। अब बताइए, international institute of democracy and electoral assistance के सलाहकार बोर्ड में शामिल हुए कौन? सुनील अरोड़ा। भारत के पहले चीफ ऑफ डिफेंस जिनका भी निधन हो गया, उनका नाम आप सब जानते हो, बिपिन रावत है। अच्छा आप लोग बताओ, अभी किस राज्य ने अपने एक सैनिक स्कूल का नाम इनके नाम पे रखा है?
बताइए किसे रॉयल गोल्ड मेडल 2022 से सम्मानित किया गया? बालकृष्ण दोषी को। और याद रखना, प्रित्जकर पुरस्कार पाने वाले एकमात्र भारतीय यही है बालकृष्ण दोषी। ये जो रॉयल गोल्ड मेडल पुरस्कार है वास्तुकला के लिए दुनिया का सर्वोच्च सम्मान है। At home in the universe ये आत्मकथा है किसकी? बालकृष्ण मधुर की। और मानवाधिकार दिवस, ह्यूमन राइट्स डे कब मनाया जाता है? 10 दिसंबर को। क्या थीम थी? समानता, असमानताओं को कम करना, मानव अधिकारों को आगे बढ़ाना, यानी कि reducing inequality and advancing human rights. और बताओ, सुरेश जाधव का निधन हो गया, ये किस संस्थान के एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर थे? सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया, जिसके संस्थापक हैं साइरस पूनावाला। और इन्हें साइरस पूनावाला को आपको याद होगा 2021 का लोकमान्य तिलक पुरस्कार भी मिला था। अब बताओ किसने ई सवारी इंडिया इलेक्ट्रिक बस कोएलिशन को शुरू किया था? नीति आयोग ने। पेंसिल्वेनिया स्टेट यूनिवर्सिटी की पहली महिला अध्यक्ष कौन बनी? नीली बेंदापुड़ी। किसने विश्व असमानता रिपोर्ट 2020 को जारी किया? वर्ल्ड इनइक्वलिटी लैब ने। प्रधानमंत्री आवास योजना ग्रामीण को कब तक जारी रखने की मंजूरी दी गई? मार्च 2024 तक। आपको याद है प्रधानमंत्री आवास योजना कब शुरू हुई थी? 2015 में, जिसका उद्देश्य था 2022 तक सभी के लिए आवास। फिर उसके एक साल बाद 2016 में प्रधानमंत्री ग्रामीण आवास योजना को शुरू किया गया, जिसे अब मार्च 2024 तक बढ़ा दिया गया। किसने सीनियर महिला राष्ट्रीय फुटबॉल चैंपियनशिप जीत ली? मणिपुर ने रेलवे को हरा करके। ये हुई थी चैंपियनशिप केरल में।
तो चलिए कल के Current Affairs को रिवाइज करते हैं। बताइए अंतर्राष्ट्रीय लोक कला महोत्सव में गोल्ड मेडल किसने जीता? तो आंसर होगा सुमित भाले ने। महाराष्ट्र के युवा लावणी कलाकार है। लावणी ये महाराष्ट्र का पारंपरिक नृत्य है। प्रसिद्ध नर्तक पंडित बिरजू महाराज जी का भी निधन हो गया। वे किस शास्त्रीय नृत्य से संबंधित थे? कथक। कथक ये नॉर्थ इंडिया का है, उत्तरी भारत का ये शास्त्रीय नृत्य है। भारत में आपको 8 शास्त्रीय नृत्य मिलेंगे, मैंने आपको बताए थे। कथक हो गया, एक कथकली होता है जो केरल का है, मोहिनीअट्टम ये भी केरल का है, ओडिसी तो आप उड़ीसा का जानते ही हो, मणिपुरी मणिपुर का है, कुचिपुड़ी है आंध्र प्रदेश का और सतरिया है असम का। इक्वलिटी किल्स नाम की रिपोर्ट को अभी जारी किया ऑक्सफैम इंडिया ने। और किस देश के पूर्व प्रधानमंत्री तोशिकी केफू का निधन हो गया, वे किस देश के थे? तो ये जापान के थे। बिग बैश लीग में खेलने वाले पहले भारतीय पुरुष क्रिकेटर कौन बने? बने उन्मुक्त चंद। कोविड नाइन्टीन वैक्सीन पर एक स्मारक डाक टिकट जारी किया हमारे हेल्थ मिनिस्टर मनसुख मंडाविया ने, क्योंकि कोविड नाइन्टीन वैक्सीन अभियान को अभी 16 जनवरी 2022 को पूरे एक साल हो गया था। इस उपलक्ष्य में पहला टीका किसको लगा था? तो मनीष कुमार को। विश्व आर्थिक मंच दावोस एजेंडा वर्चुअल इवेंट की थीम क्या रही, जिसको प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने संबोधित किया था?
The state of the world. नवी महिला राष्ट्र आइस हॉकी चैंपियनशिप 2022 कहाँ पे शुरू हुई? हिमाचल प्रदेश में। ओपन डेटा वीक शुरू करने की घोषणा की थी किसने? आवास व शहरी कार्य मंत्रालय ने, जिसके मंत्री हैं हरदीप सिंह पुरी। किस देश के पूर्व राष्ट्रपति इब्राहिम बाउबकर कीता का निधन हो गया? तो माली देश के थे, अफ्रीकी देश है माली, जिसकी कैपिटल होती है बमाको। तो गाइज ये था आज का आपका रिवीजन वाला सेशन। सेशन अच्छा लगा है तो लाइक करके शेयर जरूर कीजिएगा। Thank you.